Central university of Jammu. आज इसमें हम Jee Mains की जो कट ऑफ है वो दिखाने की कोशिश करते हैं। उससे पहले हम आपको बता दें कि इसमें एडमिशन लेने की प्रोसेस कौन-कौन से हैं अदर कोर्स के लिए और बीटेक के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं अदर कोर्स के लिए आप CUET के बेस पे इसमें आ सकते हैं, वो भी हम आपको पूरी डिटेल में दिखाते हैं। CUET से आप किस किस कोर्स में यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए बीटेक में एडमिशन लेने के लिए आपको Jee Mains का एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा। इसी के कट ऑफ के बारे में हम आपको आज दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं CUET entrance exam के बेस पे आप किस किस सब्जेक्ट में किस किस कोर्स में एडमिशन यहाँ पे ले सकते हैं। यहाँ पे आपको इंटीग्रेटेड BSc MSc दिया हुआ है बॉटनी में, इसी तरह से जूलॉजी है, केमिस्ट्री है, एक एक करके हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं फिजिक्स है और BA BEd दिया हुआ है, इंटीग्रेटेड दिया हुआ है यहाँ पे, और मैनेजमेंट में भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो एक एक करके आप देख सकते हैं कि आपको CUET के बेस पे कौन-कौन सा कोर्स इसमें मिलने वाला है। यहाँ पे दिया हुआ है BSc MSc economics. इसके बाद आता है Jee Mains. Jee Mains से आप बीटेक में एडमिशन ले सकते हैं, इसमें उसकी कट ऑफ क्या होने वाली है वो हम आपको दिखाते हैं। Central University of Jammu का जोसा और सी सेब में जो काउंसलिंग होती है उसमें आपको कितना रैंक चाहिए Jee Mains में, तब जाके इसमें आपको एडमिशन मिलेगा। और कैटेगरी वाइज हम आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं, एक एक करके आप देख लीजिए। ओपन के लिए यहाँ पे दिया हुआ है एक लाख तिरसठ हज़ार पाँच सौ उनचास कंप्यूटर साइंस के लिए। इसी तरह यहाँ पे EWS का दिया हुआ है, OBC का दिया हुआ है, SC और ST। यहाँ पे कैटेगरी वाइज और ब्रांच वाइज पूरी डिटेल दी हुई है, एक एक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं किस कैटेगरी में किस ब्रांच में एडमिशन लेने के लिए कितना रैंक आपका होना ज़रूरी है। यहाँ पे आप computer science and engineering with specialisation in cyber security का भी देख सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग का भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। ओपन के लिए तीन लाख तिरालीस हज़ार चार सौ बाईस दिया हुआ है, EWS के लिए सात लाख इकतीस हज़ार छियासी दिया हुआ है, OBC के लिए पाँच लाख सतासी हज़ार उनतीस दिया हुआ है और SC के लिए दिया हुआ है पाँच लाख तीन हज़ार आठ सौ चौरानवे। इसी तरह आपको यहाँ पे भी पूरी डिटेल एक एक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं किस रैंक पे किस ब्रांच में आपको एडमिशन मिलेगा category wise with branch wise.